चलिए स्टार्ट करते हैं फिर अपने कुछ CHEMISTRY के Practice Question जिनका लेवल होगा सिक्स्थ क्लास से ग्रेजुएशन तक का। पहला क्वेश्चन है हमारा, अमोनिया के सीजन में काम आने वाली गैसें हैं तो वो होती है हमारी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। इसका जो बैलेंस इक्वेशन है वो होता है N two plus H two gives N H three, मतलब अमोनिया बनाता है एन टू और हाइड्रोजन के मिलने से। N two plus three H two gives two N H three. ठीक है, यह है हमारी इसकी बैलेंस केमिकल इक्वेशन। और इस अमोनिया के बनने के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Haber process, H A B E R, Haber, P R O C E double S, Haber process, जिसमें कि जो हमारा आयरन होता है वो क्या करता है? एक्ट एज कैटलिस्ट। कैटलिस्ट की तरह कौन यूज़ करते हैं हम? आयरन को। और इसके लिए टेम्परेचर चाहिए होता है 400 से 500 डिग्री सेल्सियस तक का चाहिए होता है टेम्परेचर। ठीक है, चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, पृथ्वी की पपड़ी में विशुद्ध रूप से जो पाई जाने वाली धातु है वो कौन सी होती है? तो जैसा कि हमको पता है पृथ्वी में जो विशुद्ध रूप से पाई जाने वाली धातु होती है वो होती है हमारी प्लेटिनम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, जल का शुद्धतम रूप क्या होता है? मतलब जो जल है उसका प्योरेस्ट फॉर्म है, मतलब वाटर का जो प्योरेस्ट फॉर्म है वो कौन सा होता है? तो जो हम जल प्राप्त करते हैं बारिश से या रेन वाटर या वर्षा का जल क्या होता है? जल का शुद्धतम रूप या स्रोत। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो पैरासीटामोल है, पैरासीटामोल एक क्या है? तो जो हमारा पैरासीटामोल है, पैरासीटामोल हम जनरली यूज़ करते हैं हमें जब बुखार आ जाता है, या फिर मैं ये बोलूँ अपने हाई टेम्परेचर को कम करने के लिए, मतलब बुखार को कम करने के लिए। लेकिन ये जो सामान्यतः है ये क्या है? एक पीड़ाहर मतलब पेन किलर होता है पैरासीटामोल जनरली। और यूएस में इसे बोला जाता है aceta, A C E T A, aceta M I N O P H E N, acetaminophen. ठीक है, और यूएस के बाहर इसे क्या बोलेंगे? पैरासीटामोल। ठीक है, तो हम कह सकते हैं पैरासीटामोल का दूसरा नाम क्या है? एसिटामिनोफेन। ठीक है, चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारा क्लोरोमाइसिटीन है ये क्या होता है? तो जो हमारा क्लोरोमाइसिटीन है ये टाइप का क्या होता है? एंटीबायोटिक होता है, या फिर हम एंटीबायोटिक को दूसरे नाम से क्या जानते हैं? एंटीबैक्टीरियल। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन की प्रक्रिया में शामिल क्या होता है? वियोजन, अपचयन, ऑक्सीकरण या फिर आयनीकरण। मतलब सिंपल सा पूछा है जो हम वनस्पति घी का औद्योगिक उत्पादन करते हैं या फिर हम हाइड्रोजिनेशन की प्रोसेस करते हैं वो क्या होता है? तो वो होता है हमारा अपचयन होता है। ठीक है, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारी रासायनिक रूप से गन्ने की शर्करा, मतलब जो हमारा गन्ना होता है शुगर केन, शुगर केन में जो शुगर मिलती है वो कौन सी होती है? तो वो हमारी क्या होती है? सुक्रोज। और वो किससे बनी होती है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज से। मतलब जब ग्लूकोज और फ्रक्टोज कंबाइन करते हैं तो वो हमको क्या देते हैं? सुक्रोज। ठीक है, और ये सबसे मीठी शुगर होती है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है ऑक्सीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, मतलब ऑक्सीडेशन क्या होता है? तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्या हो, लूज हो, या फिर वो इक्वेशन जिसमें इलेक्ट्रॉन का लूज होता है या इलेक्ट्रॉन लॉस होता है तो हम उसे क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेशन होता है। और लॉस को ही हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन की हानि। ठीक है, चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक हैं, मतलब हाइड्रोजन में कितने आइसोटोप होते हैं? तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, H one, H two, H three, जिसको हम प्रोटियम, ड्यूटियम और ट्रिटियम के नाम से जानते हैं, जिसमें हमारा जो हैवी वाटर होता है उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? डी टू ओ, मतलब इसे हम ड्यूटेरियम भी कहते हैं। ठीक है, और इसका जो वेट है वो कितना होता है? ट्वेंटी होता है, जिसका हमारा यूज़ किया जाता है परमाणु रिएक्टर में या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर में भी इसका यूज होता है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है श्वसन के लिए जो समुद्री गोताखोर निम्नलिखित मिश्रण का उपयोग करते हैं, मतलब जो समुद्री गोताखोर होते हैं वो सांस लेने के लिए किन ऑक्सीजन का मिश्रण इस्तेमाल करते हैं? तो वो करते हैं ऑक्सीजन और हीलियम का। हीलियम का इसलिए करते हैं क्योंकि ये नॉन रिएक्टिव गैस होती है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलय विलयन कैसा होता है? मतलब एक निश्चित टेम्परेचर है, मतलब एक फिक्स टेम्परेचर है, वहाँ पर संतृप्त विलयन जो होता है वो हमारा कैसा होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है? मतलब एक फिक्स टेम्परेचर है जिस पर हमारा संतृप्त विलयन कैसा होगा? रंगहीन होगा, अत्यधिक रंगीन होगा और अधिक ठोस विलय घोलने में असमर्थ होगा, या फिर क्या होगा, निलंबित ठोस कण वाला होगा। तो संतृप्त विलयन जो होगा वो हमारा और अधिक ठोस विलय घोलने में क्या होगा, असमर्थ होगा। मतलब जो हमारा सैचुरेटेड सॉल्यूशन है वो एक फिक्स टेम्परेचर पर अपने अंदर अधिक सॉलिड को नहीं घोल पाएगा। ठीक है, चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है लॉन्ड्री साबुन जो होता है वो क्या होता है? तो लॉन्ड्री साबुन जो होता है वो एक हमारा क्या होता है, प्राकृतिक स्रोत के उच्चतर वसा अम्लों के सोडियम लवणों का मिक्सचर होता है। मतलब जो हमारा लॉन्ड्री साबुन होता है वो एक नेचुरल सोर्स है, प्राकृतिक सोर्स के हायर मतलब उच्चतर वसा अम्लों के सोडियम लवणों का मिश्रण होता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारे डिटर्जेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं? तो जो हमारे डिटर्जेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं? एरोमेटिक तथा एलिफेटिक सल्फोनिक अम्लों के सोडियम लवण होते हैं। ठीक है, चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जो हमारे अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने का क्या कारण है? मतलब अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने का क्या कारण है? मतलब कठोर जल में ही, हार्ड वाटर में ही हमको क्या मिलता है? झाग मिलता है। ठीक है, तो वो होता है हमारा, क्योंकि जो हमारा सल्फोनिक एसिड होता है उसके जो कैल्शियम और मैग्नीशियम लवण हैं वो जल में घुलनशील होते हैं। ठीक है, मतलब जो हमारा सल्फोनिक एसिड होता है, सल्फोनिक एसिड के जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन होते हैं वो जल में घुलनशील होते हैं, या जो उनके सॉल्ट होते हैं वो जल में घुलनशील होते हैं। ठीक है, चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है चूने के वाटर में क्या होता है? मतलब जो हमारा लाइम वाटर होता है, लाइम वाटर में क्या होता है? तो हम जैसा कि हम जानते हैं लाइम वाटर का फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच टू, जिसमें क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है वायु के नमूने में क्या है? वायु के नमूने में जो होती है हमारी ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प और कुछ अन्य गैसें मौजूद होती हैं। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है वायु के विभिन्न गैसों का अनुपात क्या होता है? तो हमारा अनुपात अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होता है और जैसा कि हम जानते हैं एक नॉर्मल कंडीशन में 78.07 क्या होती है? नाइट्रोजन होती है, 20.93 या 21% क्या होती है? ऑक्सीजन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है 0.03% और जो हमारी आर्गन होती है वो होती है 0.93%। ठीक है, बाकी हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की और अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है खाद्य तेलों को वनस्पति घी में किस प्रक्रम द्वारा बदला जाता है? मतलब जो खाने वाले तेल हैं, खाद्य तेल को वनस्पति घी में आपको बदलना है तो वो आप बदलते हैं हाइड्रोजिनेशन के कारण। ठीक है, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनाने से लग जाता है या क्या बनने से लग जाती है? लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लग जाती है? तो लोहे की जो भी हमारी वस्तुएं होती हैं उनमें फेरस या फेरिक हाइड्रोक्साइड का मिश्रण। ठीक है, लोहों की वस्तुओं पर जंग फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड के मिश्रण के कारण होता है। ये क्या होता है? एक रासायनिक परिवर्तन होता है, मतलब क्या होता है? केमिकल चेंज होता है। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि होगा हमारे इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, जिसमें कि हमसे पूछा गया है आ, रासायनिक तौर पर हीरा क्या होता है? मतलब जो हमारा डायमंड है वो एक रासायनिक तौर पर क्या होता है? तो होता है हमारा कार्बन, या मैं कहूँ कार्बन का जो प्योरेस्ट फॉर्म है उसे हम क्या बोलते हैं? डायमंड। कार्बन का जो हमारा प्योरेस्ट फॉर्म होगा उसे हम क्या बोलेंगे? डायमंड होता है। डायमंड का इस्तेमाल हमारे शीशा काटने में भी किया जाता है। ठीक है, ये थे हमारे इस वीडियो के प्रश्न। बाकी हम मिलते हैं फिर आपसे अपनी अगले वीडियो में।